नमस्ते, स्वागत है आपका mummytuber में। आज मैं आपको बताने वाली हूँ ऐसी पांच ऑर्गेनाइजेशंस के बारे में, foundations के बारे में जो फर्स्ट से लेके फिफ्थ तक के Olympiads कंडक्ट कराते हैं। इस वीडियो में मैंने कोई रैंकिंग नहीं दी है, मतलब ऐसा नहीं है कि अगर मैंने कुछ कोई ऑर्गेनाइजेशन का नाम पहले लिया है तो वो नंबर वन है, दूसरा लिया है तो नंबर टू है। एज सच कोई रैंकिंग नहीं है। ये पांचों ऑर्गेनाइजेशंस अच्छी हैं, बट हाँ, वीडियो के एंड में मैं अपने टॉप टू ज़रूर आपको बताऊंगी। मतलब आप अपने बच्चे को हर ऑर्गेनाइजेशन का olympiad तो नहीं दिला सकते हैं, तो अगर आपको चूज़ करना हो तो आप कौन से दो चूज़ कर सकते हैं।
पहला है ITO यानी कि Indian talent olympiad.
And it is becoming very popular because of its few unique features that it is providing. मतलब इसमें कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो और Olympiads नहीं प्रोवाइड करती हैं। जैसे फॉर एग्जांपल ये लाइव क्लासेस देते हैं। SOF ने बीच में शुरू करी थी बट उनकी थोड़ी ऑन एंड ऑफ रहती है, एंड बाकी जो Olympiads भी लाइव क्लासेस देते हैं उनकी ऑन एंड ऑफ रहती है, बट इनकी लाइव क्लासेस रेगुलरली रहती है। सेकेंड इज़ आप मंथली भी टेस्ट दे सकते हैं और इनके जो मॉक टेस्ट होते हैं, जो सैम्पल टेस्ट होते हैं आप कह सकते हैं, तो वो फ्री ऑफ कॉस्ट होते हैं, उसका कोई चार्ज नहीं होता है। इनके Olympiads class 1 से लेके क्लास 10 तक के होते हैं। And one more feature is, जहाँ सारे बाकी सारे Olympiads generally English, maths, science या फिर सोशल स्टडीज़ के टेस्ट ही लेते हैं, ये लोग ऐसे एंड ड्राइंग का भी olympiad कंडक्ट कराते हैं। और एक और जो मुझे बहुत अच्छा फीचर लगा इनका कि जनरली जो Olympiads होते हैं वो स्कूल को उन Olympiads यानी उन ऑर्गेनाइजेशंस में रजिस्टर करना पड़ता है तभी बच्चा दे पाता है। और अगर बच्चे स्कूल रजिस्टर्ड नहीं है तो स्कूल के थ्रू ही बच्चे को उन olympiad ऑर्गेनाइजेशंस को कांटेक्ट करना पड़ता है। इसमें होम स्कूलिंग कर रहा बच्चा भी एनरोल कर सकता है। जैसे फॉर एग्जांपल मैंने अपनी बेटी को होम स्कूलिंग ही कराई है एंड आगे भी मैं उसको होम स्कूलिंग का ही सोच रही हूँ। तो ऐसे बच्चे जो घर पे पढ़ रहे हैं, किसी स्कूल से एसोसिएटेड नहीं है, किसी स्कूल नहीं जाते हैं, वो भी इसमें एनरोल करा सकते हैं। इस olympiad की प्रिपरेशन के लिए भी आपको एग्जाम पेपर्स, सैम्पल पेपर्स इनकी वेबसाइट पे मिल जाएंगे। वेबसाइट का लिंक एंड इनके यूट्यूब चैनल का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी।
Next one is ASET, Assessment of Scholastic Skills through Educational Testing.
ये one of the largest organization है जो असेसमेंट करती है। ये लोग इंडिया में, यूएई में Olympiads कंडक्ट कराते हैं and Singapore and African countries में भी कराते हैं। ये लोग क्लास थर्ड से Olympiads लेना शुरू करते हैं, सो फर्स्ट सेकंड के बच्चों के लिए नहीं है। ये साल में एक बार ही olympiad टेस्ट कंडक्ट कराते हैं और जनरली जनवरी एंड या फेब फर्स्ट वीक में इसकी डेट्स होती हैं। एग्जैक्ट डेट्स देखने के लिए आपको इनकी वेबसाइट रेगुलरली चेक करनी पड़ेगी। ये मॉक टेस्ट यानी कि ऐसे सैम्पल टेस्ट भी कंडक्ट कराते हैं, बट उसकी फ़ीस होती है।
The third one is SOF, Science Olympiad Foundation. It is one of the most reputed Olympiad conducting foundations and ये क्लास 1 से लेके क्लास 10 तक के लिए olympiad कराते हैं। इनके भी एग्जाम्स जनरली नवंबर दिसंबर के टाइम पे होते हैं। अगेन एग्जैक्ट डेट्स चेक करनी है तो प्लीज़ मुझसे कमेंट सेक्शन में मत पूछिएगा, आप इनकी वेबसाइट पे जाके चेक करिए एग्जैक्ट डेट्स। ये computer science, English, social science ऐसे बहुत से सब्जेक्ट्स में olympiad कंडक्ट कराते हैं। बच्चा किसी एक में पार्टिसिपेट कर सकता है या कई में कर सकता है। अगेन बच्चे को कैसे पार्टिसिपेट करना है, स्कूल्स रजिस्टर होते हैं olympiad में तो बच्चा स्कूल के थ्रू बैठ सकता है, अगर नहीं है तो इनको रिक्वेस्ट कर सकता है या स्कूल वालों को रिक्वेस्ट कर, कर सकता है कि उसको olympiad में पार्टिसिपेट करना है। इसकी प्रिपरेशन के लिए सैम्पल पेपर्स आपको इनकी वेबसाइट पे मिल जाएंगे। एंड, uh, इसके अलावा मैंने कुछ बुक्स भी दिखाई हैं पास्ट में अपने videos में, एंड वो जो बुक्स हैं वो सारे Olympiads की प्रिपरेशन में हेल्प करती हैं, तो आप वो वीडियो भी चेकआउट कर सकते हैं। मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी या आपको यहाँ पे आई बटन में मिल जाएगा। Fourth one is Silver Zone Foundation. This is also a national, uh, level organization and ये लोग, uh, 1 से लेके 12 तक olympiad कराते हैं एंड साथ में L K G and U K G class के लिए भी कराते हैं। कैसे रजिस्टर करना है, क्वेश्चंस कैसे आते हैं, सैम्पल पेपर्स के लिए आप इनकी वेबसाइट पे जाके चेकआउट कर सकते हैं। वेबसाइट है W W W dot silver zone dot O R G. The fifth one is Unified Council. ये भी एक प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन है जो फर्स्ट से लेके ट्वेल्थ तक के बच्चों के लिए olympiad कंडक्ट कराती है। इनको टाइम्स ऑफ इंडिया ने अभी रिसेंटली रिकॉग्नाइज भी किया है। अगर आपके बच्चे का स्कूल इस ऑर्गेनाइजेशन के साथ रजिस्टर्ड है तो आप स्कूल के थ्रू पार्टिसिपेट करा सकते हैं, नहीं तो आप अपने बच्चे को डायरेक्टली अप्लाई भी करा सकते हैं। डिटेल्स के लिए वेबसाइट है W W W dot unified council dot com. My top two picks are ITO Indian Talent Olympiad and SOF Science Olympiad Foundation. Uh, reason SOF is quite popular and इसके questions काफ़ी अच्छे आते हैं and ITO is also becoming popular and इसके कई unique features हैं जो parents के लिए काफ़ी helpful होंगे and बच्चों के assessment भी ये लोग काफ़ी अच्छे से करते हैं। Video ख़त्म करने से पहले मैं एक चीज़ बोलना चाहूँगी कि बच्चे को olympiad exam दिलाना is not a necessity. मैं ये नहीं कह रही हूँ कि ये चीज़ें एग्जिस्ट करती हैं एंड ये आपको करानी ही चाहिए। आप अपने बच्चे को देखिए, अपनी प्रायोरिटीज़ देखिए। हाँ, बस मैं इतना ज़रूर कहूँगी कि Olympiads हेल्प करते हैं आपके बच्चे का, अ, लेवल जानने में, उसकी स्ट्रेंथ एंड वीकनेस जानने में। आपका बच्चा किस सब्जेक्ट में स्ट्रांग है, आगे जाके उसको किस सब्जेक्ट में इंटरेस्ट आ सकता है और उसको और स्ट्रांग करना, एंड किस में वीक है तो उस पर थोड़ा सा वर्क करना। तो Olympiads आपको ये आइडिया बहुत अच्छा देते हैं। ऐसे और इन्फॉर्मेटिव videos के लिए देखते रहिए mummytuber। नमस्ते।
Phonics Prime Institute is an ISO certified institute जहां आप अपने साढ़े तीन से दस साल तक के बच्चे को phonics सिखा सकते हैं। या अगर आप खुद phonics सीखना चाहते हैं, आप एक पेरेंट हैं, एक स्कूल टीचर हैं या ट्यूशन टीचर हैं जो अपने खुद के क्लासेस खोलना चाहते हैं, एंड सर्टिफिकेट भी पाना चाहते हैं तो आप मुझे mummytuber India at the rate Gmail dot com पर ईमेल ड्रॉप करिए, डिटेल्स आपको फॉरवर्ड कर दिए जाएंगे। Thank you.